बागवान इसमेंसे और कैसे कैसे भक्तों के लिए प्रगट हो जाते हैं एक कथा याद आ गई महाराष्ट में एक जगे थी उसका नाम ताक करहड़ा वहाँ ब्रामणों का काम था एक बगल में और इस करेड़ा में एक भगवान की बड़ी भक्त एक बहु आई व्याँ करके अब ओ घर तो जो था वो वैसा था कैसा जैसे आज कल जो बहुत बहुत जो धरम चलेगा है न पंथ दंबीन निजमत कल पे करे प्रगट किये बहु पंथ जैसे दंबियों ने अने को प्रकार के पंथ प्रगट कर दिये हैं वो जिसमें न कोई भगवान न कोई सास्त्र न कोई सिद्धांत ये का धरम तो ऐसा है उसमें ये कहते है का भी पतनी पती के पाउंची है और आगे मत बलवा ये का ऐसा धरम धरम का धरम के नाम पे अधरम हो गया न कहने को धरम और करा क्या रहा है अधरम उन्होंने गीता सास्त्रों को पढ़ा लेकर समझा नहीं और उधारन देते हैं हमारी गीता का क्या कहते हैं कि सुनी चैवस्वपा के चर्व पंडिता शमदर से नहार बोले हमको सब में समान दर्शन करना हैं समान दर्शन लेकिन वो नादान लोग ये भूल गए कि किर्ष्ण भगवान को यह ऐसे नादान नहीं थे तुम्हारी तरह उन्हारा सोच समझ के लिखा कि सम दर्शन करना हैं सम बरतन नहीं करना उन लोगों से मैं एक प्रश्ण पूछ दूँ कि जब सम में समान देखना हैं तो फिर मा उए अपनी पतनी की तरह देख लेओ अपनी पतनी ये मा की तरह देख लेओ जब सम में समान कर रहे हो तुम बरतन कर रहे हो साली को बेहन की तरह देख लो समान बरतन पता नहीं कैसी बुद्धी हो गई लोगों की सम दर्सन कहा है सम बरतन नहीं कहा और उन नादानों ने सम बरतन कर लिया एक पंडी जी गए एक घर में बोजन करने के लिए ऐसा ही घर था जिसमें समबर्तन होता हूँ जैसे पत्नी ने पती के पाउँ चुए और तुरंत पती जो कास हो पंडी जी बोले अरे तुम क्या करते हो बोले हमारे यहां समबर्तन चलते हो समबर्तन है बोलते तो समबर्तन है लेकिन करते समबर्तन है बोले हमारे यहां समबर्तन है पंडिजी थोड़े उशार थे पड़े लिख गे थे उन्होंने कही है तो बहुत अच्छी वाद है साब आप तो इतने ज्यानी हो गए पंडित हो गए विद्वान हो गए हो तुमें तो सब ज़े का परमात्मा दिखाई देता है बोले साब हमारे यहां तो बिलकुल सब में परमात्मा सिया राम में सब ज़े जानी अच्छा तो बोले तुमें एक दूसरे का जूटा भी खा लेते होंगे आरे बोले तो रोच खाते हैं बोले एक दूसरे का भी खाते हो कर सब में किसी का भी खा लेते हो बोले हम तो किसी का भी खा लेते हैं तो उनके पंडी जी के साथ में एक चेला था और वो जो घर था उस घरवाली ने कुट्टा पाल रखा था और बाहर कुट्टा जिसमें खाता था वो बर्तन रखा था तो पंडी जी बोले अपने चेला थे के चेला लेके बाहर जो कुट्ता खाता है न वो बरतन है न उसको लेके आप और उसमें खेलाएंगे इनको सुझी वो सिर्फ हो जाने लगा कुट्ते के नहीं है कुट्ते का नियम नहीं है अरे गीता के शुलोक में सबसे पहले तो उसी का नाम आजा सुनी चैवा स्वपाके चर पंडिता समधर से न बोले कुट्टे में हाथी में गोडा में गदा में समझ परमात्मा का दर्षन करे बोले नहीं हमाय गुरुजीन तो बताईए अपनी पत्नी में बगवान को दर्षन करनो बस अच्छा ती पत्नी में ही बगवान को दासन का अजीव गोश्वाम जी को पता था था कि ऐसे ऐसे लोग हो जाएंगे इस दुनिया में और ऐसे लोगों के मानने बाले भी हो जाएंगे बोन से भी जादा मूर्ख हो जाएंगे है हरित भूमित्रिन संकुला समुझि परैनै पंथ जिमि पाखंड बादते लुप्त होई सद गंत जिमि पाखंड बादते लुप्त होई सद गंत